दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा आयोजित TGT PGT परीक्षा नागरिक शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये अभ्यास सेट TGT PGT परीक्षा के साथ साथ अन्य परीक्षाओं जैसे LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और NET JRF राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का अभ्यास सेट TGT PGT परीक्षा नागरिक शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट संख्या 26। आज की वीडियो का पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा असहयोग आंदोलन 1921-22 के कार्यक्रम से संबंधित नहीं था? देखिए, पहला है कि देश में राष्ट्रीय संस्थाओं की स्थापना करना, विदेशी वस्तुओं और सरकारी कार्यक्रमों का बहिष्कार करना, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग और ब्रिटिश अधिकारियों का अपमान करना। तो दोस्तों देखिए, असहयोग आंदोलन जो चलाया गया था भारत में, उसके कई उद्देश्य थे, कई कार्यक्रम थे, जिनमें देश में राष्ट्रीय संस्थानों की स्थापना, विदेशी वस्तुओं का और सरकारी कार्यक्रमों का बहिष्कार, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग, लेकिन इसमें ब्रिटिश अधिकारियों का अपमान करना शामिल नहीं था। अगला प्रश्न है, अध्यक्ष सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किसी सदस्य को बोलने दे सकता है, इस धारणा को क्या कहा जाता है? तो देखिए, मर्यादा, पक्षपात, अंतर प्रश्न या बैठ जाना। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, बैठ जाना। अध्यक्ष जो होता है दोस्तों, सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य सदस्य को बोलने दे सकता है, इस धारणा को बैठ जाना कहते हैं। अगला प्रश्न है, मूल अधिकारों और नीति निर्देशक तत्वों में विवाद का पहला मामला कौन सा है? ऑप्शन देखिए, चंपकम दुरई राजन बनाम मद्रास राज्य, कामेश्वर सिंह बनाम बिहार राज्य, सज्जन कुमार बनाम राजस्थान राज्य या बेला बोस बनाम पश्चिम बंगाल राज्य। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, चंपकम दुरई राजन बनाम मद्रास राज्य का मामला। ये मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में विवाद का पहला मामला था जो कि 1951 में आया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन नगरीय स्वायत्तशासी संस्थाओं की संवैधानिकता से संबंधित है? तो ये है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। और आप जानते हैं चौहत्तरवां संविधान संशोधन ये 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ था और इसके द्वारा संविधान में 12वीं अनुसूची जोड़ी गई थी। अगला प्रश्न है कि संविधान संशोधन ने राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का विस्तार किया था, आपको बताना है। बयालीसवां संशोधन, चौवालीसवां, पच्चीसवां या पैंतालीसवां। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, बयालीसवां संविधान संशोधन। दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये सबसे बड़ा संशोधन था, 1976 में किया गया था।
और इसने राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का विस्तार किया। इसमें एक तो न्याय के लिए समान अवसर और निःशुल्क विधिक सहायता, दूसरा पर्यावरण, वन और वन्य जीवन का संरक्षण, इसके अलावा उद्योग के प्रबंधन में कर्मकारों के भाग लेने का अधिकार और शोषण के विरुद्ध बच्चों के संरक्षण और स्वतंत्र और गरिमामय वातावरण में उनके स्वस्थ विकास के अवसर प्रदान करना, ये सभी नीति निर्देशक तत्व इसके द्वारा यानी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए थे। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो है संविधान संशोधन था, इसके द्वारा नीति निर्देशक तत्वों का विस्तार किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार चार अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, ये अनुच्छेद कौन से हैं? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 19 से अनुच्छेद 22 तक भारतीय संविधान में मूल अधिकारों के अंतर्गत स्वतंत्रता का मूल अधिकार प्रदान किया गया है और ये ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस संविधान के संशोधन द्वारा स्पष्ट रूप से ये बताया गया कि भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श को मानने के लिए बाध्य है? देखिए, पच्चीसवां, अड़तीसवां, बयालीसवां या पैंतालीसवां। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी बयालीसवां संविधान संशोधन। दोस्तों, बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। ये 1976 में इस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में व्यापक परिवर्तन लाए गए थे। और आप जान लीजिए कि संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और एकता और अखंडता शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए थे। और इसके द्वारा देखिए दोस्तों, संविधान में 10 मौलिक कर्तव्यों को अनुच्छेद इक्यावन क में शामिल किया गया था और संविधान को न्यायिक परीक्षण से मुक्त किया गया था। और आप देख लीजिए दोस्तों, इसके द्वारा ये निर्धारित किया गया था कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद और उसके प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श यानी सलाह को मानने के लिए बाध्य है। ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में दसवीं अनुसूची कब जोड़ी गई? तो उत्तर है बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा। देखिए दोस्तों, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985, इसके द्वारा राजनीतिक दल बदल पर अंकुश लगाने का लक्ष्य रखा गया और इसमें संसद या विधानमंडल के उन सदस्यों को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा, ये व्यवस्था की गई जो उस दल को छोड़ते हैं जिसके चुनाव चिन्ह पर उन्होंने चुनाव लड़ा था। पर यदि किसी दल की संसदीय पार्टी के एक तिहाई सदस्य अलग दल बनाना चाहते हैं तो उन पर अयोग्यता लागू नहीं की जाएगी। और आप जान लीजिए कि दल बदल विरोधी इन प्रावधानों को संविधान की दसवीं अनुसूची में शामिल किया गया था।
अगला प्रश्न है, लोक लेखा समिति के सदस्य निम्नांकित होते हैं, सही उत्तर दीजिए। तो लोक लेखा समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं, जिनमें 15 सदस्य लोकसभा से और 7 सदस्य राज्यसभा से लिए जाते हैं। इनके सदस्यों की कुल संख्या 22 होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कल्याणकारी सिद्धांत विश्वास करता है कि राज्य क्या है? तो सही उत्तर है कल्याणकारी राज्य या वेलफेयर स्टेट इस सिद्धांत में विश्वास करता है कि राज्य एक माध्यम है जिसके द्वारा व्यक्तियों के हितों को बढ़ाया जा सकता है या उनका कल्याण किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हित विदेश नीति का क्या है? प्रमुख तत्व, निर्धारक तत्व, सारभूत तत्व या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है दोस्तों, राष्ट्रीय हित या जो नेशनल इंटरेस्ट होता है ये फॉरेन पॉलिसी का निर्धारक तत्व होता है, क्योंकि जो है राष्ट्रीय हित या विदेश नीति का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय हितों की अभिवृद्धि करना है और राष्ट्रीय हित विदेश नीति का निर्धारक तत्व होता है। अगला प्रश्न है, अनौपचारिक संगठन जो इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, इनकी अवधारणा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो आप जान लीजिए एल्टन मेयो के द्वारा। दोस्तों एल्टन मेयो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में मानव संबंध सिद्धांत के जनक माने जाते हैं और अनौपचारिक संगठन की अवधारणा एल्टन मेयो के द्वारा प्रतिपादित की गई थी। अगले प्रश्न पर आते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में रूस को अस्थायी सदस्यता उसकी किस योग्यता के आधार पर दी गई थी? तो ये कारण था, आप जान लीजिए कि वो रूस जो है पूर्व सोवियत संघ का उत्तराधिकारी राज्य था और इसी के आधार पर संयुक्त राष्ट्र सिक्योरिटी काउंसिल में रूस को अस्थायी सदस्यता प्रदान की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि इसका अध्यक्ष अनिवार्य रूप से भारत का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए, सही है। इसकी प्रत्येक राज्य में राज्य मानवाधिकार आयोग के नाम से शाखा है, ये सही नहीं है। इसकी शक्तियां केवल सिफारिशी प्रकृति की हैं, सही है। और आयोग के एक सदस्य के रूप में एक महिला को नियुक्त किया जाना आवश्यक है, ये सही नहीं है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, एक और तीन, देखिए कथन एक और तीन आपका सही उत्तर है। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को मानवाधिकार अधिनियम के द्वारा की गई थी और इसमें एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। इसका अध्यक्ष अनिवार्य रूप से भारत का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होता है। और आप जान लीजिए कि ये एक परामर्शदात्री संस्था है और इसके जो, जो निर्णय हैं वो बाध्यकारी नहीं, केवल सलाहकारी या सिफारसी प्रकृति के होते हैं।
अगला प्रश्न है, नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी शब्द की रचना किसने की थी? तो ये फ्रांस के अर्थशास्त्री थे विंसेंट डी गोरने। इन्होंने सबसे पहले नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी शब्द की जो है रचना की थी और इन्होंने ब्यूरोक्रेसी पर कटाक्ष करते हुए कहा था कि हमारे फ्रांस में ब्यूरोमोनिया नाम की एक बीमारी आ गई है। तो नौकरशाही शब्द की रचना विंसेंट डी गोरने के द्वारा की गई थी। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मिन्नो ब्रुक सम्मेलन उन्नीस सौ अड़सठ में लोक प्रशासन के कौन से चार मुख्य मुद्दों पर बहस की गई थी? तो देखिए, याद रखिएगा, जो मिन्नो ब्रुक सम्मेलन था इसमें लोक प्रशासन के जिन चार मुद्दों पर बहस की गई थी उसमें प्रासंगिकता, मूल्य, सामाजिक समानता और सामाजिक परिवर्तन। तो ये चार जो तत्व थे, चार मुद्दे थे, प्रासंगिकता, मूल्य, समानता और परिवर्तन, ये मिन्नो ब्रुक सम्मेलन में चर्चा के या ये बहस के चार मुद्दे थे। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि नौकरशाही मंत्रिमंडलीय उत्तरदायित्व के लबादे में फलती फूलती है? ऑप्शंस हैं आपके Laski, W A Niskanen, Max Weber या रैमजे म्योर। तो सही उत्तर है रैमजे म्योर। दोस्तों, रैमजे म्योर का कथन है कि नौकरशाही मंत्रिमंडलीय उत्तरदायित्व के लबादे में फलती फूलती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में एक शब्द आता है पोस्ट कार्ब। पोस्ट कार्ब शब्द लोक प्रशासन के किससे जुड़ा हुआ है? ऑप्शन देखिए, क्षेत्र, अर्थ, उद्देश्य या दर्शन से। तो सही उत्तर है पोस्ट कार्ब शब्द जो है ये लोक प्रशासन के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। इसमें एक एक शब्द जो है P O S D C O R B, तो इसमें आप देख लीजिए पोस्ट कार्ब शब्द ये जो है ये लोक प्रशासन के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। और आप जान लीजिए लूथर गुलिक ने इस शब्द की रचना की। इसमें प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, इसके अलावा जो अन्य शब्द आते हैं उनकी व्याख्या आपको अलग-अलग करनी है। कभी-कभी ये पूछ लेता है कि पोस्ट कार्ब में पी शब्द का अर्थ क्या होता है, ओ शब्द का अर्थ क्या होता है, या फिर बी का अर्थ क्या होता है। तो बजटिंग, ऑर्गेनाइज और पी से प्लानिंग, तो ये सारे जो है लोक प्रशासन के क्षेत्र से जुड़े हुए शब्द हैं और इन सभी शब्दों का आप मीनिंग देख लीजिएगा क्योंकि वहाँ से भी प्रश्न पूछता है। तो पोस्टकार्ब शब्द लूथर गुलिक द्वारा इसकी जो है रचना की गई थी और ये लोक प्रशासन के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है, ये किसने कहा था कि पूर्णतया वचनबद्ध नौकरशाही वह सामाजिक परिवर्तन ला सकती है जो पंचवर्षीय योजनाओं और प्रगतिशील विधान में निहित है? तो उत्तर है ये कथन इंदिरा गांधी का है। इंदिरा गांधी ने ये कहा कि वचनबद्ध नौकरशाही ही सामाजिक परिवर्तन ला सकती है और इंदिरा गांधी ने दोस्तों कट्टर रूप से वचनबद्ध नौकरशाही या प्रतिबद्ध नौकरशाही का समर्थन किया था।
अगला प्रश्न है, एक संतुष्ट सुअर से एक असंतुष्ट सुकरात का जीवन श्रेयस्कर है, ये कथन किसका है आपको बताना है। तो सही उत्तर है एक संतुष्ट सुअर से एक असंतुष्ट सुकरात का जीवन श्रेयस्कर है, ये जे एस मिल का कथन है। और एक प्रकार से जे एस मिल ने बेंथम के धारणा में परिवर्तन करते हुए ये विचार लिखा था कि मनुष्य केवल सुखों का आकांक्षी नहीं होता है, बल्कि उसके अंदर नैतिकता और जो है नैतिकता की भावना भी होती है, इसलिए एक संतुष्ट सुअर से एक असंतुष्ट सुकरात का जीवन अच्छा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा था कि धर्म से वंचित राजनीति एक मृत्यु जाल है क्योंकि वो आत्मा का हनन करती है, आपको बताना है। देखिए, धर्म से वंचित राजनीति एक मृत्युजाल है क्योंकि वो आत्मा का हनन करती है, आपको बताना है कि ये कथन किसका है। तो ये कथन भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का है। वो धर्म को राजनीति से अलग नहीं करना चाहते थे। उन्होंने कहा है कि धर्म से वंचित राजनीति एक मृत्युजाल है क्योंकि वो आत्मा का हनन करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तुलनात्मक राजनीति या कंपैरेटिव politics का प्रथम अग्रगामी विचारक कौन था? ऑप्शन देखिए, प्लेटो, अरस्तु, मैकियावेली और हाब्स। तो सही उत्तर है दोस्तों अरस्तु। अरस्तु को तुलनात्मक राजनीति का प्रथम अग्रगामी विचारक माना जाता है क्योंकि अपने विचारों को देने से पहले अपने राज्य संबंधी और शासन संबंधी विचारों का प्रतिपादन करने से पूर्व उसने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन किया था और उसके बाद उसने अपने विचार दिए थे। अगला प्रश्न है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को आर कहा गया है। कथन है कि उदारवाद राज्य के कार्य क्षेत्र को सीमित करना चाहता है। कारण है कि उदारवाद व्यक्तिवाद स्वतंत्रता पर बल देता है। तो सही उत्तर है दोस्तों ए और आर दोनों सही हैं और ए की सही व्याख्या आर करता है। आप जानते हैं कि उदारवाद राज्य के कार्यक्षेत्र को सीमित करना चाहता है और उदारवाद जो है राज्य के कार्यक्षेत्र को सुरक्षा और बाह्य आक्रमणों से सुरक्षा यानी कानून व्यवस्था और बाह्य आक्रमण से सुरक्षा तक ही राज्य के कार्यक्षेत्र को सीमित करना चाहता है क्योंकि वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर अधिक बल देता है। अगला प्रश्न है, यूनानी न्याय की अवधारणा किस प्रकार की है? कानूनी, नैतिक, सामाजिक या राजनीतिक? तो सही उत्तर है यूनानी न्याय की अवधारणा नैतिक न्याय की अवधारणा है। और काफ़ी हद तक यूनानी जो विचारक थे वो आदर्शवादी विचारक थे और उन्होंने अपने न्याय की अवधारणा को नैतिक जो है नैतिकता से जोड़ा है।
अगला प्रश्न है, एक कथन है कि ईश्वर ने हमें जब जीवन दिया उसी समय हमें स्वतंत्रता भी दी थी, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है ये अमेरिकी विचारक जेफरसन का कथन है, जो कहते हैं कि ईश्वर ने हमें जब जीवन दिया उसी समय हमें स्वतंत्रता भी दी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हीगल और ग्रीन सहमत नहीं हैं राज्य की नैतिक प्रकृति के विषय में, राज्य के युद्ध लड़ने के अधिकार के विषय में, व्यक्ति द्वारा राज्य के विरोध के विषय में और इच्छा को राज्य का आधार मानने के विषय में। तो सही उत्तर है हीगल और ग्रीन दोनों ही आदर्शवादी विचारक हैं दोस्तों, और ये दोनों व्यक्ति द्वारा राज्य के विरोध के विषय में जो है सहमत नहीं हैं। अगला प्रश्न है, राज्य सिर्फ समुदाय ही नहीं वरन सर्वोच्च समुदाय भी है, ये कथन किसका है? तो आप जानते हैं ये कथन अरस्तु का है, जो राज्य को परिवार और ग्रामों का ऐसा संगठन मानता है जिसका उद्देश्य व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना है। इसी आधार पर अरस्तु का मानना है कि राज्य सिर्फ समुदाय ही नहीं वरन सर्वोच्च समुदाय भी है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, ए और आर के आधार पर सही उत्तर आपको बताना है। देखिए, दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत सीधे लोकतांत्रिक विचार के विरोध पर स्थित रहता है, सही है। कारण है कि दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति की व्याख्या में सामान्य सहमति की भूमिका को निरस्त करता है। तो दोस्तों कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आसान सा प्रश्न है कि ये किसने प्रतिपादित किया कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्राथमिक गुण है? तो उत्तर है ये कथन जॉन रॉल्स का है। जॉन रॉल्स ने अपनी पुस्तक ए थियरी ऑफ जस्टिस में न्याय का सिद्धांत प्रतिपादित किया है और उसने कहा है कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्राथमिक गुण है। अगला प्रश्न है, अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके अभाव में सामान्यतया कोई भी व्यक्ति अपना सर्वोच्च विकास नहीं कर सकता है, ये कथन किसका है? तो ये कथन लास्की का है, जो अधिकार को ऐसी परिस्थितियां मानते हैं जिनके अभाव में कोई भी व्यक्ति अपना सर्वांगीण विकास नहीं कर सकता। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा है कि संप्रभु राज्य के दिन अब लद चुके हैं? ये बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है। A D Lindsay, option A आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों। ए डी लिंडसे का कथन है कि संप्रभु राज्य के दिन अब लद चुके हैं और आप जानते हैं कि बहुलवादी विचारक जो हैं वो संप्रभुता के विरोधी हैं। उनका मानना है कि राज्य सिर्फ संप्रभु नहीं है, अन्य समुदाय भी हैं और उनकी अपनी विशेषताएं और उनकी महत्वपूर्ण भूमिका भी होती है। तो राज्य भी अन्य समुदायों की तरह एक समुदाय है और ए डी लिंडसे का कथन है कि संप्रभु राज्य के दिन अब लद चुके हैं।
अगला प्रश्न एक आसान सा प्रश्न है, भारत सोवियत संघ शांति मैत्री और सहयोग संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? तो आप जानते हैं 1971 में भारत सोवियत संघ शांति मैत्री और सहयोग संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। इसमें देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि उदारवादी वर्गीय अधीनस्थता के यंत्र के रूप में नौकरशाही की आलोचना करते हैं। दूसरा है कि नौ दक्षिण पंथ नौकरशाही की स्वार्थी और अयोग्य के रूप में व्याख्या करता है। और तीसरा है मार्क्सवादी खुलेपन और दायित्व बोध की कमी के लिए नौकरशाही की भर्त्सना करते हैं। तो इसमें आपको बताना है कौन सही है। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है, केवल एक और तीन आपका सही कथन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सैन्य संगठन नहीं है? आपको बताना है नाटो, सेंटो, सीटो और अमेरिकी राज्यों का संगठन। तो आप जानते हैं कि नाटो, सेंटो और सीटो ये सभी सैनिक गठबंधन संगठन है या सैन्य संधि से आधारित संगठन है, जबकि अमेरिकी राज्यों का जो संगठन है ये सैनिक संगठन नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, उत्तर प्रदेश में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है आपको बताना है। तो सही उत्तर है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन दस बार लग चुका है और पहली बार याद रखिएगा 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 26 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर। देखिए उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगा था और अब तक दस बार अपने प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लग चुका है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना बेंथम ने ब्लैकस्टोन की पुस्तक the commentaries of law of England की आलोचना करने के लिए लिखा था? तो ये पुस्तक है ए फ्रेगमेंट्स ऑन गवर्नमेंट। तो दोस्तों ए फ्रेगमेंट ऑफ गवर्नमेंट ये बेंथम की महत्वपूर्ण कृति है और इसमें इन्होंने ब्लैकस्टोन की पुस्तक कमेंट्रीज की आलोचना, जो विधि पर उसकी कमेंट्रीज थी, उनकी आलोचना के फलस्वरूप लिखा था। अगला प्रश्न है, कूटनीति यानी डिप्लोमेसी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? देखिए इसमें आपसे पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का वार्ता के साधन के द्वारा प्रबंधन की कूटनीति सही है। कूटनीति राजनीति को ऐसी व्यवस्था में काम करती है जिसमें युद्ध एक संभावना है, सही है। कूटनीति तभी प्रासंगिक होगी जबकि पूर्ण असहमति हो, ये आपका सही नहीं है। कूटनीति में सफलता का अर्थ ये होता है कि अन्य राष्ट्रों को अपने दृष्टिकोण पर अपनाने के लिए मना लिया जाए, तो ये आपका सही है। तो इसमें से कूटनीति के बारे में, कूटनीति तभी प्रासंगिक होगी जबकि पूर्ण असहमति हो, ये आपका सत्य कथन नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, डिलेमाज ऑफ politics. देखिए राजनीति की दुविधा, डिलेमाज ऑफ politics नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके मार्गेंथाउ, रूजवेल्ट, जॉर्ज शुल्ट्ज और हेनरी किसिंजर। तो सही उत्तर है एच जे मार्गेंथाउ, जो कि यथार्थवादी जो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के प्रमुख प्रवर्तकों में माने जाते हैं। इनकी पुस्तक डिलेमाज ऑफ politics बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, सार्क या दक्षिण एशियाई राष्ट्रों का संगठन जो है दक्षेस, इसके आठवें सदस्य के रूप में अफगानिस्तान को किस शिखर सम्मेलन के द्वारा शामिल किया गया था, आपको बताना है। तो ये प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। सार्क की जब स्थापना हुई थी तो इसमें कुल दक्षिण एशिया के जो भारतीय उपमहाद्वीप के सात देश शामिल थे, लेकिन चौदहवें शिखर सम्मेलन 2007 में जो नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, इसमें सार्क समूह के आठवें सदस्य के रूप में अफगानिस्तान को भी शामिल किया गया था। अगला प्रश्न है, बीसवीं शताब्दी के सातवें दशक के पूर्वार्ध में किसने प्रजातंत्र के लिए नागरिक नामक आंदोलन चलाया था? ऑप्शन देखिए, मधु लिमये, विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण और मोरारजी देसाई। तो सही उत्तर है जयप्रकाश नारायण। दोस्तों, बीसवीं शताब्दी के सातवें दशक के पूर्वार्ध में प्रजातंत्र के लिए नागरिक नामक आंदोलन जयप्रकाश नारायण ने चलाया था। और आप जानते हैं जयप्रकाश नारायण की संपूर्ण क्रांति या समग्र क्रांति एक नई राजनीतिक व्यवस्था के लिए जो है क्रांति का आह्वान किया गया था। अगला प्रश्न है, अपवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? देखिए ऑप्शन है टेलर, गिलब्रेथ दंपति, मैकफरलैंड या थर्बलिंग। तो सही उत्तर है टेलर ने। दोस्तों, प्रबंधन के क्षेत्र में ये माना जाता है कि प्रबंधकों को प्रत्येक संगठनात्मक विधि के लिए विधि के बजाय केवल महत्वपूर्ण विचलनों पर ध्यान देना चाहिए और इसे अपवाद का सिद्धांत कहा जाता है और इसका प्रतिपादन एफ डब्ल्यू टेलर के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, द न्यू स्टेट नामक पुस्तक की रचना किसने की है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है the new state M P Follett. इनका पूरा नाम मेरी पार्कर फॉलेट रहा है। इनकी पुस्तक है द न्यू स्टेट, आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा लोक निगमों को बीसवीं सदी की सबसे बड़ी संवैधानिक मौलिकता कहा गया है? ऑप्शन देखिए, A H Hansen, W A Robson, A D Gorwala या डिमॉक। तो सही उत्तर है डब्ल्यू ए रॉबसन। देखिए दोस्तों, लोक निगम या पब्लिक जो निगम है, कारपोरेशंस हैं, उनको बीसवीं सदी की सबसे संवैधानिक, सबसे बड़ी संवैधानिक मौलिकता डब्ल्यू ए रॉबसन के द्वारा कहा गया है।
अगला प्रश्न है, ग्रीन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक अधिकारों का स्रोत है? राज्य, समाज, सामाजिक चेतना या विधि? तो सही उत्तर है सामाजिक चेतना। दोस्तों, ग्रीन के अनुसार प्राकृतिक अधिकारों का स्रोत सामाजिक चेतना है। अगला प्रश्न है, किसके संसर्ग ने एम एन राय को मैक्सिको में मार्क्सवाद अपनाने के लिए प्रेरित किया? तो सही उत्तर है माइकल बारोडीन। दोस्तों, माइकल बारोडीन द्वारा एम एन राय को मैक्सिको में मार्क्सवाद अपनाने के लिए प्रेरित किया गया। और आप जान लीजिए कि भारत में मार्क्सवाद लाने का श्रेय एम एन राय यानी दोस्तों मानवेंद्र नाथ राय को जाता है। मानवेंद्र नाथ राय उग्र मानवतावाद के प्रवर्तक और नव मार्क्सवादी विचारक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, तुलनात्मक राजनीति के दृष्टिकोण के रूप में संस्थापरकवाद इस तथ्य से सीमित है कि तुलनात्मक राजनीति आदर्श राज्य की स्थापना करती है। देखिए, और इसमें शक्तिधारक जो निर्णय लेते हैं वे संस्थागत मानकों, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, शक्तिधारक जो निर्णय लेते हैं वो तुलनात्मक, वो संस्थागत मान्यताओं पर स्वीकृत होते हैं पर निर्धारित नहीं। सभी देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं होती, सभी देशों में लिखित संविधान नहीं होता। तो याद रखिएगा, तुलनात्मक राजनीति के दृष्टिकोण के रूप में संस्थापरकवाद इस तथ्य से सीमित है कि शक्तिधारक जो निर्णय लेते हैं वे संस्थागत मान्यताओं द्वारा स्वीकृत होते हैं पर निर्धारित नहीं, और सभी देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं होती है। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, केवल एक और दो आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म एंड डेमोक्रेसी नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई है? तो उत्तर है शुम्पीटर के द्वारा। देखिए दोस्तों, पूंजीवाद, समाजवाद और लोकतंत्र यानी कैपिटलिज्म, सोशलिज्म एंड डेमोक्रेसी नामक पुस्तक शुम्पीटर द्वारा लिखित है। अगला प्रश्न है, डेविड एप्टर के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी राजनीतिक विश्लेषण की महत्वपूर्ण परंपरा नहीं है? देखिए, संस्थावाद, बहुलवाद, संरचनावाद और एक सदनवाद। तो सही उत्तर है दोस्तों, डेविड एप्टर के अनुसार संरचनावाद जो है राजनीतिक विश्लेषण की महत्वपूर्ण परंपरा नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र के बारे में कौन सा कथन गलत है? पहला है, तुलनात्मक राजनीति आदर्श राज्य की स्थापना करती है। दूसरा है, तुलनात्मक राजनीति विश्व को कम भ्रांतिपूर्ण बनाती है। तीसरा है, तुलनात्मक राजनीति इस पूर्वाभास में मदद करती है कि विश्व किस ओर अग्रसर है। और तुलनात्मक राजनीति उन संस्थाओं और प्रथाओं को बनाती है जो हमारी अपनी से बेहतर या बदतर हैं। तो सही उत्तर है, तुलनात्मक राजनीति के क्षेत्र के बारे में जो गलत कथन है वो ये है कि तुलनात्मक राजनीति आदर्श राज्य की स्थापना करती है, ये आपका सही नहीं है।
अगला प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। बेंथम का मानना था कि मनुष्य उपयोगिता की अधिकाधिक वृद्धि करते हैं, बिल्कुल सही है। बेंथम महिलाओं के मताधिकार पर पुरजोर समर्थन करते थे। और तीसरा है कि दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी थे। तो दोस्तों एक और तीन आपके सही हैं। देखिए केवल एक और तीन, यहाँ पर जो है दो और चार में ऑप्शन इस तरह से दे दिया गया है, तो ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा, केवल एक और तीन। बेंथम का मानना था कि मनुष्य उपयोगिता की अधिकाधिक वृद्धि करना चाहते हैं और बेंथम को उपयोगितावादी विचारक माना जाता है और दार्शनिक उग्रवादी दोस्तों बेंथम के अनुयायी थे। तो एक और तीन आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, कौन सा देश अध्यक्षात्मक और संसदात्मक शासन प्रणालियों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? तो याद रखिएगा फ्रांस जो है अध्यक्षात्मक और संसदीय शासन प्रणालियों का मिश्रण माना जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, ग्रामसी से संबंधित है ये। पहला कथन है कि ग्रामसी शासक वर्ग की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक सर्वोच्चता पर अधिक बल देता है, बिल्कुल सही है। ग्रामसी के अनुसार वर्ग व्यवस्था केवल असमान आर्थिक और राजनीतिक शक्ति पर आधारित है, ये आपका सही नहीं है। और तीसरा है कि ग्रामसी का कहना है कि नागरिक समाज या सिविल सोसाइटी द्वारा ही पूंजीवादी वर्चस्व के मूल्यों और मान्यताओं का प्रसार किया जाता है। तो एक और तीन, देखिए ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, केवल एक और तीन आपका सही है, क्योंकि ग्रामसी शासक वर्ग की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक सर्वोच्चता पर अधिक बल देता है और उसका कहना है कि नागरिक समाज द्वारा ही पूंजीवादी वर्चस्व के मूल्यों और मान्यताओं का प्रसार किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर व्यवहारवाद की सर्वोत्तम व्याख्या की जा सकती है किस रूप में? तो सही उत्तर है व्यवहारवादी शोध के प्रसार के रूप में उत्तर व्यवहारवाद की सर्वोत्तम व्याख्या की जा सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन और कारण से संबंधित है। कथन देखिए, आनुपातिक प्रतिनिधित्व का साधारणतया बहुदलीय व्यवस्था से संबंध होता है, सही है। कारण है कि इस व्यवस्था में छोटे दलों के लिए भी कुछ सीटें प्राप्त करना आसान होता है। तो सही उत्तर हो जाएगा कि ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, क्योंकि आनुपातिक प्रतिनिधित्व जो होता है दोस्तों, ये प्रोपोर्शनल जो रिप्रेजेंटेटिव होता है, ये रिप्रेजेंटेशन इसमें साधारणतः बहुदलीय व्यवस्था से इसका संबंध है, क्योंकि इस व्यवस्था में छोटे दलों के लिए भी कुछ सीटें प्राप्त करना आसान हो जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन और कारण से संबंधित है कि यह मानने के लिए कारण है कि राष्ट्र का युग अब समाप्ति की ओर है और कारण है कि राष्ट्रवाद के कारण नए राज्यों का जन्म, साम्राज्यों के विघटन और सीमाओं का पुनर्निर्धारण हुआ है।
तो इसमें आप देख लीजिए कि यह मानने के लिए पर्याप्त कारण है कि राष्ट्र का युग समाप्ति की ओर है और राष्ट्रवाद के कारण नए राज्यों का जन्म, साम्राज्यों के विघटन और सीमाओं का पुनर्निर्धारण हुआ है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों कि ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, आपको बताना है। तो आप जानते हैं दोस्तों, संविधान सभा के जो सदस्य थे वो कौन-कौन लोग थे, आपको बताना है। तो भारतीय संविधान सभा के जो सदस्य थे उनमें जब आप देखेंगे तो संविधान सभा जो है, हमारे संविधान सभा के सदस्यों में जब हम संविधान सभा की बैठक की बात करते हैं दोस्तों, तो 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक दिल्ली में आयोजित हुई थी और सभा के सबसे बुजुर्ग सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे और सभा का इनको अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। और दोस्तों, संविधान सभा बहुत ही महत्वपूर्ण थी। संविधान सभा के जो सदस्य थे, भारतीय संविधान सभा के सदस्यों में V T Krishnamachari, H C Mukherjee, B N Rao और के एम मुंशी में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो देखिए, बी एन राव संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। बी एन राव संविधान सलाहकार समिति के सदस्य थे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो है सदस्य थे। इन्होंने जो भारतीय संविधान का एक तरह से देखा जाए तो ये मार्गदर्शक के रूप में बी एन राव थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है? श्री अरबिंदो, देखिए the spirit and form of Indian policy सही है। M K Gandhi the story of experiment with truth सही है। Sriman Narayan Gandhian constitution for India सही है। और K P Karunakaran ancient Indian political tradition ये आपका सही नहीं है। तो देखिए बेमेल ऑप्शन डी आपका बेमेल है, ए बी और सी आपके सही हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद साधारण बहुमत से विधि पारित कर संशोधन नहीं कर सकती है? देखिए अनुच्छेद 103, अनुच्छेद 105, अनुच्छेद 11 या अनुच्छेद 312। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 312। अनुच्छेद 312 संसद को संघ और राज्यों के लिए एक से अधिक अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन का अधिकार है और इसमें संसद साधारण बहुमत से विधि पारित करके संशोधन नहीं कर सकती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण द्वारा उस निर्धनता को कम करने की संभावना कम है देखिए, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण द्वारा उस निर्धनता को कम करने की संभावना कम है जो उप क्षेत्रों या मोहल्लों के बीच विषमताओं से उत्पन्न होती है। कारण है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के परिणाम स्वरूप निम्न स्तरों पर सशक्त इकाइयों का अभिजनों द्वारा प्रग्रहण हो सकता है। तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों, ये ए असत्य है लेकिन आर सत्य है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस साम्यवादी विचारक ने जन क्रांति के विचार का प्रतिपादन किया है? देखिए, माओ से तुंग, लेनिन, ग्रामसी या कार्ल मार्क्स। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, साम्यवादी विचारक माओत्से तुंग ने जन क्रांति का विचार यानी पीपुल्स रेवोल्यूशन का विचार प्रतिपादित किया है। तो याद रखिएगा, किस साम्यवादी विचारक ने जन क्रांति के विचार का प्रतिपादन किया है? तो ये है माओत्से तुंग। अगला प्रश्न है, फ्रांस की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आप जान लीजिए कि फ्रांस में संसदात्मक और अध्यक्षात्मक प्रणालियों का मिश्रित रूप पाया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने राजनीतिक क्षय यानी पॉलिटिकल डीके धारणा का प्रतिपादन किया है? ऑप्शन है आपके लुशियन पाई, जी आमंड, हंटिंगटन या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है पॉलिटिकल डीके या राजनीतिक क्षरण या राजनीतिक क्षय की अवधारणा का प्रतिपा-, प्रतिपादन हंटिंगटन के द्वारा किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का PRACTICE-SET, TGT PGT परीक्षा नागरिकशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास सेट। इसमें ऐसे प्रश्नों को शामिल किया गया है जो टीजीटी परीक्षा के अतिरिक्त पीजीटी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी हैं, क्योंकि टीजीटी परीक्षा का सिलेबस थोड़ा सा कम है, जबकि पीजीटी में international relation, public administration and comparative politics कई, अ, यहाँ से कई प्रश्न पूछे जाते हैं। और इस PRACTICE-SET में पीजीटी परीक्षा और GIC प्रवक्ता यानी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज प्रवक्ता आदि के लिए जो ये प्रश्न हैं इम्पोर्टेंट हैं, आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।